मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, चर्चा हमारी बहुत ही रोचक श्रृंखला पर चल रही है और आज इस श्रृंखला में हम चर्चा करने जा रहे हैं कन्या लग्न के जातक या जातिका के लिए। कन्या लग्न के जातक को कौन से रत्न भूल कर भी कभी भी धारण नहीं करने चाहिए। और सबसे बड़ी खूबसूरती इस बात की यह है कि ये जो रिसर्च है ये कन्या लग्न के सभी जातकों पर एप्लीकेबल है, यूनिवर्सली ये एप्लीकेबल है। साथियों, आमतौर पर हम क्या देखते हैं, बहुत ही मूर्खतापूर्ण हमारे तरीके होते हैं स्टोन धारण करने के, जिसके बारे में हमने पहले भी चर्चा की। एक तो मुझे ऐसा उदाहरण मिला कि फला फला हीरो या हीरोइन जो कि उसको बेहद पसंद है और उसने किसी इंटरव्यू में देखा कि मेरा जो पसंदीदा हीरो जो स्टोन धारण करता है उसने नीलम धारण किया हुआ है, तो मैं भी नीलम धारण करूंगा। और इसकी कितनी बड़ी कीमत उस व्यक्ति को चुकानी पड़ी, ये मैं सुन करके दंग रह गया था। आप ऐसी गलती न करें, इसीलिए हम ये शोध लेकर के आए हैं। भारत में यही प्रचलन है कि यदि रोग से पीड़ित है तो कोई भी कह देता है कि मूंगा धारण कर लीजिए, इसको गुस्सा बहुत ज्यादा आता है तो इसको चंद्रमा का मोती धारण करवा दिया जाए। व्यापार में यदि लगातार घाटा हो रहा है तो हम इसको बुध का रत्न पन्ना धारण करा देते हैं। इस प्रकार की गलतफहमियों के चलते ही लोग रतन से पतन की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। साथियों, यदि आप भी अपने लग्न से संबंधित एपिसोड देखना चाहते हैं तो यहां आई बटन में हम प्रयास करेंगे उसका लिंक प्रोवाइड कराने का। आप प्लेलिस्ट में जाकर के अपने लग्न से संबंधित एपिसोड देख सकते हैं। साथियों, विस्तार से हम चर्चा करें इससे पहले दो बेहद महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं आपके लिए। एक तो यही कि हमारा प्रयास रहता है कि हम हमारे प्रत्येक एपिसोड के अंत में किसी न किसी जातक के प्रश्न का उत्तर दें, और ये हमें प्रश्न प्राप्त होते हैं यूट्यूब कमेंट के माध्यम से। जब भी आपको अपना कमेंट लिखना हो उससे पहले आपको लिखना है हैशटैग Acharya Chandrakant, और इसके बाद में आप अपना कमेंट कर सकते हैं, अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। शर्त यह है कि इसी एपिसोड से संबंधित एक प्रश्न जो कि हम अंतिम में पूछेंगे आपसे, उसका सही उत्तर साथ में लिखा होना बेहद ज़रूरी है और वो आपके ज्ञान को वर्धित करने वाला ही साबित होगा।
साथियों, दूसरी सूचना है निःशुल्क मार्गदर्शन को लेकर के। हमारे नियमित दर्शक जानते हैं कि हम प्रति माह जो अंतिम रविवार है उस दिन प्रस्तुत होते हैं, दोपहर में लगभग सवा बारह बजे के आसपास। अब ये जो लाइव कार्यक्रम है जिसमें आप कमेंट के माध्यम से अपना कोई भी एक प्रश्न पूछ सकते हैं, ये हमारे साधना सिद्धि चैनल पर प्रसारित होगा, जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में देंगे और आप यूट्यूब में जाकर के उसको सर्च भी कर सकते हैं। तो उसको आप शीघ्र अतिशीघ्र सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए साथियों, बिना किसी देरी किए हम कन्या लग्न की जन्म पत्रिका में तीन घातक रत्नों की चर्चा कर लें। साथियों, ये जो आप स्क्रीन पर जन्म पत्रिका देख पा रहे हैं, ये है कन्या लग्न की जन्म पत्रिका, क्योंकि आप देख रहे हैं कि लग्न में ही छह नंबर का अंक लिखा है, छह नंबर से ये प्रारंभ हो रही है। सबसे पहला रत्न चंद्रमा का रत्न मोती, जिसकी मैं चर्चा करने जा रहा हूं। कई लोगों को यह गलतफहमी होती है कि इस जन्म पत्रिका में चंद्रमा लाभेश है तो लाभ की वृद्धि के लिए हम चंद्रमा को धारण कर लें। साथियों, ऐसी गलती कभी भी मत करना। यहां पर चंद्रमा बुध का अर्थात लग्नेश का परम शत्रु है। अपनी दशा अंतरदशा में वो आपको भयंकर परिणाम अवश्य देगा, इसलिए आप उसका रत्न मोती किसी भी कीमत पर धारण न करें। और आप देखेंगे कि यदि आप में से किसी ने मोती धारण किया हुआ है और कन्या आपका लग्न है, तो धारण करने के बाद ही संपत्ति से संबंधित कोई ना कोई विवाद आपके जरूर होगा, चाहे फिर वो पैतृक संपत्ति हो या फिर वो अन्य किसी प्रकार की संपत्ति ही क्यों ना हो। जैसे ही आप धारण करेंगे, आपकी महत्वाकांक्षा तो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, आपके सपने बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे, परंतु उस महत्वाकांक्षा को, उन सपनों को पूरा करने का साहस आप जुटा नहीं पाएंगे। गाहे बगाहे घर में या ऑफिस में सम्मान की निरंतर हानि ये देता है, अपने अधिकारी से विवाद देता है और निजी क्षेत्र में या कई बार तो नौकरी तक जाने की नौबत आ जाती है। समस्याएं जो हैं वो एक के बाद एक आती तो हैं, पर वो विकराल रूप भी धारण करती रहती हैं। समस्याएं एक पर्वत का आकार ग्रहण कर लेती हैं। तो इतना हानि देने वाला मोती आप कभी भी धारण न करें। साथियों, कन्या लग्न में दूसरे रत्न जिसको मैं वर्जित मानता हूं वो है मंगल देव का रत्न मूंगा। साथियों, इस जन्म पत्रिका में मंगल देव तृतीयेश और अष्टमेश हैं और साथ ही बुध के वो परम शत्रु हैं। और इस कुंडली में यदि मंगल को अति मारक कह दिया जाए तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा।
आपको यदि अनुभव है मूंगा धारण करने का तो आप मेरी बात से इत्तेफाक जरूर रखेंगे। जब भी कन्या लग्न का जातक मूंगा धारण करेगा, धारण करते से ही उसके अपने भाइयों बहनों से शत्रुतापूर्ण संबंध स्थापित हो जाएंगे। लंबे समय तक ये शत्रुता चलेगी। सरकार में यदि आप काम करते हैं तो आप मेहनत चाहे कितनी भी कर लें, आपको क्रेडिट उसका बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। उल्टा आप पर झूठे आरोप जरूर लगा दिए जाएंगे। आपकी सही बात को भी आपकी आवाज को दबाने का कार्य किया जाएगा। जो कार्य आपने किया ही नहीं है उसके लिए भी आपको जिम्मेदार ठहराया जाएगा। ऐसा है मूंगा का प्रभाव। चिंता एक प्रकार से डिप्रेशन की तरफ आपको लेकर के जाएगी और एक स्थायी वृत्ति के रूप में मस्तिष्क में वो फिट हो जाएगी। यदि ऐसा कहा जाए तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। रक्त से संबंधित कोई ना कोई विवाद, ब्लड प्रेशर से संबंधित कोई ना कोई बीमारी इसमें ज़रूर मंगल देव प्रदान करते हैं। इसलिए मंगल को आपको एक्टिवेट नहीं करना है। आप में जो गुण है उसका उपयोग आप नहीं बल्कि कोई और करता है। धन यदि आपके पास आएगा भी तो वो किसी न किसी प्रकार के गहरे क्लेश को साथ में लेकर के आएगा। इसलिए मेरा पुनः निवेदन है कि ये मूंगा भी आप धारण न करें। आइए साथियों, तीसरे रत्न की बात करते हैं और वो है सूरज का रत्न माणिक्य। सूरज इस जन्म पत्रिका में व्ययेश है, ट्वेल्थ हाउस का स्वामी है, खर्चेश है, अर्थात वो खर्चों को बढ़ाने का ही कार्य यहां पर करेगा। यदि आप माणिक्य धारण कर लेते हैं तो ऐसा समझिए कि आप नए शत्रुओं को स्वयं आमंत्रण पत्र देकर के आ रहे हैं कि आइए और मेरा बिगाड़ करिए। पैसा चाहे जितना आप कमा लें, जितनी तेज गति से आप कमाएंगे उतने से और बल्कि उससे दोगुनी गति से वो पानी की तरह व्यर्थ बहता चला जाएगा। जो आप प्लानिंग कर लेंगे उस प्लानिंग को इंप्लीमेंट कभी भी नहीं कर पाएंगे। और ऐसा जो जातक है उसके मन में एक इच्छा ज़रूर होती है कि वो विदेश में जाकर के सेटल हो जाए, परंतु विदेश में जाने में और उसके बाद में वहाँ पहुँच करके उसको सिवाय परेशानियों के, सिवाय मुसीबतों के और कुछ भी प्राप्त नहीं होता है। तो साथियों, मेरी आपसे करबद्ध प्रार्थना है कि ये तीनों रत्न आप गलती से भी धारण न करें यदि कन्या लग्न के आप हैं तो। साथियों, श्रृंखला हमारी आगे से आगे जारी है, आप अपना स्नेह इसी प्रकार से देते रहिए। आइए साथियों, अब हम बढ़ते हैं आज के हमारे कमेंट के चरण की ओर। आज हमने कमेंट शामिल किया है आशीष सोनी जी का, जो कि उन्होंने लिखा है ओराई से। और आशीष जी, आपने पूछा है कि आपके जीवन में आर्थिक स्थिरता कब तक आ पाएगी।
इसी माह अगस्त की ही मैं बात कर रहा हूं, एक अवसर आपको मिलेगा और वो अवसर यदि आपने अपना लिया और उस पर ईमानदारी से कार्य कर लिया तो आपको आर्थिक स्थिरता की प्राप्ति अवश्य होगी। आपके लिए उपाय यह है कि अभी नहीं तो फिर श्रावण मास के पश्चात भी आप निरंतर महादेव पर गन्ने के रस का अभिषेक अवश्य करें। तो साथियों, अब आज का बेहद ही आसान सा प्रश्न। आज हमने चर्चा की कन्या लग्न की, चर्चा की तीन महाघातक रत्नों की जो इनको पतन के रास्ते पर लेकर के जाते हैं। तो कन्या लग्न में कौन से तीन रत्न कभी भी धारण नहीं किए जाने चाहिए, यही प्रश्न है। साथियों, आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।